स्वीजर लेंद की पारियमंट्र स्वीजर लेंदड की पारलियमंट्र गबना प्रम्त वेइंट एन दोनों को इकले पाव கोम हम एक साथ करते हैं तो ऑपरो सेंद्फ एन एक संक्षन्र सुप्र्जिश हो सब्सक्राइब aumento उप्र्जैन्देंग इसको both एसा पॉस्स दीज दोनों कोिकटेफ़ लेकर इनके pacify रिक्रेश्जैन्टेट्फ इसका प्राइम अब्जेक्टिक क्या होता है लोग को फ्रेम करना तो जितने भी लोग फॉर्मुलेट किये जाती है वह स्विस्ट पार्लियर्मेंट में ही फॉर्मुलेट किये जाती है तो स्विस्ट पार्लियर्मेंट है जे अपनी देश में वह सारी लोग है वह बनाती है वहाँ पर सेपरेशन और पावर नहीं है इसी वज़े से जे अधर फंक्शन से वह भी कर रही है जिसकी वज़े से इसके पास वह सारी पावर्स आ जाती है जितनी चाला पावर्स होंगी उतने ही ज़्यादा इसके functions होंगे legislative powers जो law making के process के साथ related होती है तो जी कौन सी subjects है उन पर law बना सकती है तो it can be laws on the subjects of federal list and concurrent list जैसे federal list में जो union को powers दी गई है जो unions को subjects divide के गई है उनमें ही federal parliament law बना सकती है and concurrent list जिसमें center and canton दोनों ही law बना सकती है तो जी अपने subjects में ही law बना सकती है जो subjects canton को दिये गई है उन पर जी कोई भी law नहीं बना सकती है and इसके लिए it can issue ordinances regarding the federal matter जितने भी federal matter है अगर उसके लिए बहुत urgent हो तो ordinance है इसको भी issue कर सकती है जे power भी federal parliament के पास है and इसके इलाबा जो federal government है federal officials है उनके election भी कौन करती है जे legislative powers federal parliament को दी गई है इसलिए उनके रिगार्डिंग जो भी law बनाए जाती है वो law भी federal parliament बनाती है laws about the organization and election of federal office जो भी federal officials है इनके organization है election है इनके रिगार्डिंग law बनाने का गाम federal parliament के है and जे ही है जो federal government की salaries को fix करते है and इसके इलाबा जो external safety है इसकी responsibility भी federal parliament को है तो इसके लिए external safety के लिए preservation of independence के लिए और जो स्रीजरल है वो neutral है neutrality को maintain करने के लिए जे कोई भी law बना सकती है तो जे सब कुछ जो federal parliament है इनके subjects में ही आता है और इसके इलाबा जो territorial integrity है इसको maintain करने के लिए cantons है इनके constitution को protect करने के लिए भी जे law बना सकती है तो इनके पास बहुत सारी legislative powers आ जाती है जो legislative का main काम होता है तो जे जो भी law बनाय जाते है जिस law के उपर कोई भी judiciary है judicial review नहीं दे सकती जो objective officers है जो federal parliament है वो parliament veto भी नहीं कास कर सकती मेंज क्या हो गया जो federal parliament के द्वारा law pass किये गए है जिस सबसे supreme होते है इनको कोई challenge नहीं कर सकता अगर इनको कोई challenge कर सकता है तो वो आम लोग ही challenge कर सकते है अगर बिल कोई urgent basis पर नहोग और जो बिल 90 days में पास हो गया अगर उसके बाद within 90 days उस पर 50,000 लोग है initiative करें और जी करें कि इस बिल पर referendum होना चाहिए तब जाकर referendum होता है तो जो last power है वो किसी organ को ना देकर वो आम लोगों को दी गई है इस तरह जो इनकी legislative powers है वो बहुँ ज़्यादा expand है then executive powers होगता federal parliament federal parliament है इसके पास बहुँ सारे executive powers भी है जो लोग बनाए जाते है इनको implement करने की responsibility भी इनके पास है वैसे तो federal parliament के जो लोग बनाए जाते है उसके लिए federal executives है जिसको federal government कहते है जिसमें seven members है तो उसके साथ इनकी कुछ responsibilities भी है तो जो federal government है जो federal executive है उनको elect करने का काम किसका है उसका काम भी जिस federal parliament के है इक elect का members of federal government judges of federal supreme court जिसमें 26 supreme court के judges होती है एन 12 substitute judges को appoint करती है एक commander chief को appoint करती है and federal government के लिए एक जो federal civil servant है उसको वीजे खुद ही elect करते है जिसको federal chancellor कहते है जो civil services का main head होते है और federal government को अपनी services provide कराते है तो जो federal government है इसके उपर control किसका हो गया federal parliament का हो गया इसकी duty होगी responsibility होगी कि लोग अच्छे सी implement हो इसलिए जे अच्छे members है उनको ही जे elect करते हैं इसकी इलावा जो देश की आर्मी है आर्मी को control कौन करती है federal parliament करती है अगर country में war हो war को declare कौन करेगा federal parliament होगी अगर peace conclude करनी है जे भी federal parliament ही करती है जो foreign policy है foreign policy formulate कौन करता है जे भी federal parliament करती है internal and external जो भी law and order है इसको maintain करना external relations बनानी जे सब federal parliament को ही duties दी गई है जे ही है जो federal laws है इनको implement करने के लिए main responsible होती है इसके लिए जो federal government के members है जिनको seven members कहते है जो plural executive होते है इनसे जे कोई भी question है वो पोच सकते है जब जे federal government से question पोचते है तो इसको जो भी law है लो से related questions है जो भी उनकी problems है वो सब कुछ पता चल जाती है तो उसके according ही जे law बनाते है अगर कोई practical problem है implementation के लिए उसको विजी sort out करने की कोशिश करते हैं इसके इलावा जो federal government है जे annual report है वो federal parliament में submit तराती है उसको consider भी federal parliament ही करती है now security functions तो legislative functions, executive functions now security functions देश को secure करने की सभी की सभी responsibility federal parliament के पास है इसलिए जे external and internal security को maintain करने के लिए सिर्फगाड के लिए कोई भी matches है वो ले सकती है अगर इसको किसी भी कैंटन में कैंटन की किसी भी पार्ट में अगर अपनी military है उस military को mobilize करना पड़े तो जे भी कर सकती है इस तरह जो military है military पर control किसका हो गया जो federal parliament है इसका है क्योंकि जो commander in chief है वो भी federal parliament के द्वारा ही elect किया जाता है और इसके इलावा अगर कोई extra ordinary situations होती है इन circumstances में अगर ordinance है वो इशू करना पड़े तो जे federal parliament है वो भी इशू कर सकती है तो इसके पास security से related जितनी भी काम है जे ही करती है अब इसके बाद आते है financial powers देश की finance की ओपर control किसका है उस पर भी इसी का ही control है federal parliament अगर money bill है हम देखती है जितनी भी countries होती है उन countries में money bill law house में ही introduce किया जाता है लेकिन जो स्वीजर लेंड है इसमें money bill है हम वो चाए अपर house है law house है चाए आप इसको federal house of representative में चाए senate में किसमें भी introduce कर सकती हो तो finance पर control federal parliament का है तो जी annual federal budget है इसको pass करती है जो federal government है उसके द्वारा ही prepare किया जाता है और introduce किया जाता है federal government है वो budget बनाएगी और pass कोन करता है federal parliament करती है अगसेक्टिक क्या करी है जो बिल है budget है वो बना रही है और pass करती है legislature और इसके इलावा जो भी federal की spending है federal accounts है इनको भी जे अपरूब करती है इस तरह जो देश का finance है financial policy है उसको अपरूब कोन करता है federal parliament करती है अगर federal parliament देश के finance को अपरूब नहीं करेगी तो इसके बिना एक Swiss franc है इसको खर्च नहीं किया जा सकता तो finance पर control federal parliament करती है next judicial power जो इसके पास judicial power थी 2000 के constitution के पहले इनके पास वो सारी judicial power थी लेकिन 2000 के constitution जो new constitution बनाया गया है इसके बाद इसकी जो powers है वो reduce हो चुकी है तो कुछ इसकी जो judicial powers अब तक है वो कौन कौन सी power है जो आज के time में ये use करें है पहले जो federal supreme court के जो judges है इनको elect करती है जो 26 supreme court के judges है इनको elect किया जाता है 12 substitute judges है इनको elect किया जाता है इसके इलावा जो federal supreme court है वो वे अपनी annual report है annual report को federal parliament में बेशती है जिसको consider कौन करता है federal parliament करती है और इसके इलावा जो highest federal authority है अगर इसमें कोई conflict arise हो जाए उस conflict का decision कौन देता है वो decision भी federal parliament देती है और इसके इलावा जे आम लोगों को mark कर सकती है general emergency है और pardon है वो grant कर सकती है जे decision भी federal parliament का है अगर federal parliament है federal parliament जो appealed है वो भी सुन सकती है अगर कोई administrative court है उसका decision है और federal government उसके अंगेज decision दे दे तो इस decision के अंगेज appeal है वो federal parliament ही सुनती है इस तरह इनके पास आज भी बहुत सारी judicial powers है वो prevail करती है इसके बाद लाज चाते है constitutional powers जो federal parliament है इनके पास ही constitution को amendment करने की power है constitution को अगर totally revise करना है पूरा का पूरा constitution change करना है जे इसकी कुछ articles को remove करना है नए articles exert करने है इसमें कुछ भी amendment करने है वो सभी powers इसको ही दी गई है तो जे amendment process है इसमें party speed करती है अगर federal constitution में कोई भी amendment करनी है तो जब भी constitution को amendment करनी होती है उसके लिए अगर दोनों houses या federal parliament अप्रूब करने के बाद इसको जो आम लोग है उनके approval के लिए बेशता है candidates के approval के लिए बेशता है इस पर ये random होता है candidates अप्रूब करती है और उसके बाद federal parliament है federal parliament क्या कर देती है उस constitution को पूरी तरह revise कर देती है तो after its approval सबसे पहले federal parliament के approval होती है उसके बाद ची लोगों के approval के लिए और candidates के approval के लिए बेजा जाता है और इसके इलावा जो federal constitution है federal constitution को protect करने के साथ candidates के जो constitutions है उनको बीजे control करती है evaluate करती है इसका मेनी क्या हो गया अगर candidates है Canton का constitution में कोई amendment होती है जो Canton के constitution है हो totally revise होती है तो इसकी evaluation है evaluation federal parliament करती है तो देखती है जो नया constitution बनाया गया है या amendment के गई है इस amendment में जो federal constitution के प्रवेजन थे उसके according ही तो की गई है जो कुछ different है evaluation federal parliament करती है तो इसके पास इस तरहे बहुत सारी powers हो जाती है जो इसकी powers है powers को हम कैसी conclude करते है in the words of nurture वो कहते है there are very few legislative bodies in the world which exercise so much influence and perform such miscellaneous functions as to the Swiss federal assembly it means क्या हो गया जितनी वी जाला powers है जो सिस federal के पास है इस federal parliament के पास है वोल्ड में बहुत ही कम countries होती है जिनके पास इतनी सारी functions होती है जबकि वहाँ पर जो federal government है federal president है वो president भी federal parliament का member नहीं होता उसके बार दी जिब बहुत सारी powers है इन powers को use करते है इस तरही आज हमने federal parliament के पावस की next session में करेंगे आज के time वी जो federal parliament है इसके पावस्टिक लाइन करती जा रही है इसके क्या causes है and mutual relationship between the federal parliament and federal government वे देश हमारा आज का session है वो complete होते है अगर आपकोई क्या प्यादिया दिया तो post it in the comment books and video चिलागी तो please like and share with your friends thank you so much and have a nice day और जो प्रेंग हो एंग कि लिए ए डाली।